आप सभी भक्तों को जय श्री कृष्णा। आप सभी का हमारे चैनल B.S Sharma Bhardwaj में स्वागत है। भक्तों, आज जो है हम पुत्रेष्ठी कथा हरिवंश पुराण की 19वें दिन की कथा का वर्णन कर रहे हैं। आप सभी ध्यान लगा करके महाराज भरत की चरित्र का श्रवण करें। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। गजाननं भूतगणादिसेवितं कपेत्थेऽम्बुफलचारुवक्षणम् उमासुतं शोकविनाशकारिकं नमामि विघ्नेश्वर पादपङ्कजं। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परं ब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। नैमिषे सूतमासीनः मभिवाद्य महामतिं कथामृतारसस्वादः कुशला शौनको ब्रवीत। सर्वप्रथम भगवान श्री राधा कृष्ण के चरण कमलों में प्रणाम करके श्री व्यास जी महाराज, सरस्वती देवी एवं सदगुरुदेव के चरणों का ध्यान करते हुए अपने माता पिता सभी पूजनों का आशीर्वाद लेते हुए भगवान श्री बांके बिहारी मुरली मनोहर से प्रार्थना करते हैं, गोविंद हमको सद्बुद्धि देना, धर्म का रास्ता दिखाना, अपनी भक्ति और कृपा दृष्टि सदा बनाए रखना। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। श्री सूत जी महाराज कहते हैं कि ऋषिवरों, ऋषभ देव के पुत्र जो सबसे बड़े पुत्र भरत थे, भरत ने जो है दस हजार वर्ष तक पृथ्वी पर राज्य किया। महाराज भरत ने अपने पुत्रों को जो है इस भारतवर्ष का राज्य दे करके स्वयं जो है पुला आश्रम में तपस्या करने के लिए चले गए और वहां जाकर के उस आश्रम के किनारे गंडकी नदी बहती है, जहां पर शंख चक्र से अंकित शालग्राम शिला की प्राप्ति होती है। राज ऋषि भरत ने अकेले उस आश्रम में निवास करके पुष्प, पल्लव, तुलसी, जल, कंदमूल अनेक प्रकार के विविध प्रकार से भगवान श्री नारायण का पूजन प्रारंभ करा। स्वयं ऋषभदेव भगवान के पुत्र जो साक्षात विष्णु भगवान के पुत्र हैं, क्योंकि विष्णु भगवान ऋषभदेव हैं, उनके अंश उत्पन्न हुए और ऋषभदेव के पुत्र भरत हैं, तो ये परमात्मा के पुत्र होकर के भी इनने तप का साधन अपनाया। कर्मों का फल चाहे इंसान हो, चाहे देवता हो, चाहे परमात्मा, सबको भुगतना पड़ता है। परमात्मा के अंश तो पुत्र तो हम भी हैं, परंतु हम अपने कर्मों के कारण इस संसार के मोह बंधन में फंसे हुए हैं।
इसलिए संसार के दुखों से हम दुखी हैं। हमें संसार की चीजों का लोभ मोह जो है हमें दुखी करके रखता है। भरत जी ने सब कुछ त्याग दिया था। भरत जी अपने पिता के परम ब्रह्म स्वरूप श्री नारायण का ध्यान करते, उनकी फल पुष्प से पूजा करते, दिनचर्या करते और भगवान की कीर्तन करते हुए इतने द्रवित हो जाते, इतने उसमें आनंद में हो जाते कि उनके नेत्रों से आंसुओं की धारा बहने लग जाती थी। क्योंकि कहते ना, एकांत में अकेले रह करके जिस चीज में मन लगाओ अच्छी तरह से लगता है। अगर परमात्मा की भक्ति करनी है तो भक्तों याद रखो, चौथी अवस्था में आप जो किसी तीर्थ में अपना एक स्थान बना के रखो, किसी आश्रम में रखो, तो आप जो चौथी अवस्था आने पर अपने पास बैंक में इतना पैसा रखो जो आपका गुजारा होता रहे, बच्चों को सब कुछ दे करके फिर वहां जाकर के बैठ कर के एकांत में पति पत्नी भजन करो परमात्मा का। पूरा जीवन आपने बच्चों के लिए बिताया, बच्चों को दिया, और एक अवस्था तो चौथेपन की परमात्मा के नाम से बितानी चाहिए। अगर आप चाहो तो वैसे कहा जाता है बाल अवस्था से, जवान अवस्था से ही एक घंटा तो नित्य प्रति परमात्मा के नाम से जरूर देना चाहिए। 24 घंटे में से क्या हम एक घंटा भगवान के लिए नहीं दे सकते? भगवान की कथा श्रवण करने में दो, भगवान का नाम जपने में दो, तो आपका उद्धार सहज में हो जाएगा। महाराज भरत जो है वहीं बैठकर के भगवान की पूजा करते और भगवान की प्रार्थना करते रहते। इस तरह से उनके शरीर में एक दिव्य तेज उत्पन्न हो गया। एक समय पर राज ऋषि भरत गंडकी नदी में स्नान कर रहे थे। अब देखो भगवान की माया, कहते हैं ना, जब इंसान धर्म के रास्ते पर चलता है तो अनेक प्रकार की परीक्षाएं उसकी होती है, अनेक तरह की कठिनाई उसके सामने आती है, पर उसे दिखना नहीं चाहिए, अटल रहना चाहिए। भरत जी परमात्मा के स्वरूप में ही मिलने वाले थे, क्योंकि परमात्मा के पुत्र, और उन्होंने भगवान नारायण की ऐसी भक्ति करी, अटल भक्ति करी, उन्हें सैकड़ों वर्ष भक्ति करते हुए बीत गई। अंत गति का जो समय था वही समझने की आवश्यकता होती है। वो गंडकी नदी में स्नान कर रहे थे, स्नान करके संध्या उपासना कर रहे थे, सूर्य को अर्घ दे रहे थे। उसी समय पर एक गर्भवती हिरनी वहां नदी पर जल पीने के लिए आई और जैसे जल पीने लगी, पीछे से एक सिंह आया और सिंह ने आक्रमण कर दिया।
गर्भवती हिरनी अपनी जान बचाने के लिए उस नदी की छलांग लगाई, नदी पार नहीं कर सकी और नदी में पार होते होते उसका गर्भ नदी में गिर गया और गर्भवती हिरनी जो है आंखों से आंसू बहाती हुई भरत जी की तरफ देख रही है, भरत जी की तरफ देख रही है। वहां से जैसे तैसे बच्चे को छोड़ करके आगे बढ़ी और जा करके उसने प्राण त्याग दिए। मानो भरत जी से यह कह रही हो कि मेरे बच्चे की रक्षा करो। भरत जी ने उस हिरन के बच्चे को गोदी में लिया और नदी के बाहर निकाला, बच्चे को निकाला। अब भरत जी सोच रहे इसे यहां पर छोड़ के जाता हूं तो कोई सिंगा जानवर इसे खा जाएगा, तब भी इसका हत्या का पाप मुझे लगेगा। जब तक ये थोड़ा समझदार नहीं हो जाता इसे अपने आश्रम में ले जाता हूं। अब यहां से मोह ममता शुरू होती है। चलो पालना ठीक था परंतु उससे मोह रखना ठीक नहीं है। भरत जी उसे लेकर के आश्रम में ले आए। अब उसे चारा खिलाते, फल खिलाते, उस हिरन में उसका ध्यान रखने में भरत जी का परमात्मा की, की भक्ति में जो ध्यान था वो धीरे धीरे कम होने लगा। परमात्मा की तपस्या इतनी बड़ी भाग्यों से मिलती है, इतना परिश्रम तप किया, आज वो क्षीण होने लगा क्योंकि उनका मन धीरे धीरे हिरण में लगने लगा। जहां पर वो दो घंटे चौबीस घंटे बैठे रहते थे ध्यान में, अब वहां तेईस हो गए, बाईस हो गए, धीरे धीरे होने लगे। अब वो हिरन का बच्चा जब भरत जी पूजा करने लगे रहते, हिरन का बच्चा आता और भरत जी की पीठ को अपनी जीभ से चाटने लग जाता, सींगों से उनकी पीठ खुजलाने लग जाता, वो उसकी तरफ ध्यान देते, अब परमात्मा की तरफ ध्यान नहीं लगने लगा। भरत जी कहते थे कि ये काल चक्र का मारा है, ये दीन मृगी का बच्चा मुझे अपना माता पिता भाई बंधु समझता है, ये किसी को जानता भी नहीं है, इसका मुझ में विश्वास है, अब इसे मैं पालन पोषण करते रहूंगा, इसे छोड़ूंगा नहीं। जहां भी जाते कि कोई जंगली जानवर इसको मार ना दे, स्नान करने तो साथ ले जाते, पूजा करते समय तो साथ बैठाते। इस तरह से उनका आधा मन हिरन के बच्चे में बट गया। इस तरह से बच्चा जब पूजा पर बैठते थोड़ी देर के लिए आंखों से उजल हो जाता तो पूजा के बीच में से भरत जी उठ खड़े होते।
बीच बीच में से पूजा में से खड़े होकर के उसे देखते और जब वो नजर आता तब कहते बेटा तेरा कल्याण हो, इस तरह से आशीर्वाद देते रहते। अब उनका पूजा में जो ध्यान था, एकाग्र होकर के भजन करते थे, वो पूरा उनका ध्यान हट गया और हिरण के बच्चे में उनका ध्यान लग गया। अब एक दिन की बात है, हिरणों का झुंड वहां होकर के निकला जहां पर वो हिरण का बच्चा चल रहा था। उनको हिरण के झुंड को देखा, अपने सहपाठियों को देखा, अरे ये तो मेरे जैसे हैं, कहाँ मैं इस मनुष्य के पास रह रहा हूं। उन्होंने भी कहा तू तो हमारी जाति का है, तू कहाँ पर रह रहा है। हिरण का बच्चा उन झुंड के साथ में और आश्रम को छोड़ करके चला गया। अब भरत जी ने देखा कि हिरण का बच्चा दिखाई नहीं दे रहा, पूरा जंगल खोज डाला। अब उनका ध्यान उस हिरण के बच्चे में लग गया, कहीं उसे किसी जंगली जानवर ने मार ना डाला हो, मेरे बिना उसकी देखरेख कौन करेगा, वो बहुत ही भोला है, सीधा है, कोई जंगली शिकार कर लेगा। इस तरह से अब भरत जी ने पूजा पाठ छोड़ दी। परमात्मा के पुत्र साक्षात ऋषभदेव भगवान के पुत्र, उन्होंने परमात्मा से मन को हटा दिया, एक हिरण में मन को जोड़ लिया। अब उनका हिरण की तरफ ही ध्यान रह गया, हर तरह हिरण की चिंता में पड़े रहते और चिंता में पड़े पड़े उनकी मृत्यु का समय आ गया। कहते अंतमति सोगति, अंत के समय पे ध्यान रखना भक्तों, मन जो परमात्मा में लगना चाहिए। कहते अंत के समय पर जिस प्राणी का मन जहां पर जाता है उसे उसी की योनि प्राप्त होती है। अंतिम समय में अगर परमात्मा के रूप की तरफ ध्यान जाए तो परमात्मा की प्राप्ति होती है। तभी तो कहते हैं ना कि परिवार में अगर किसी के प्राण निकल रहे हो उस समय पर रोना धोना नहीं चाहिए कि पापा तुम्हारे बिना हमारा क्या होगा, दादाजी तुम्हारे बिना हम क्या करेंगे, ऐसा नहीं करो। वो क्योंकि उस जीवात्मा का मन तुम्हारी तरफ खींचेगा। उसे परमात्मा के जब जीव के प्राण कर रहे हो उसके कान में राम राम सुमरन करो, उनके सामने बैठ करके कीर्तन करो। असली संतान वही होती है जो अपने पितरों को मोक्ष प्रदान करे। अंत के समय पर उन्हें कीर्तन सुनाए, भजन सुनाए, यही गति का होता है, ना कि उनके सामने रोना धोना रोना धोना करते हैं, उनकी आत्मा को तृप्त करते हैं। इसलिए हमेशा ध्यान रखो, आखिरी समय पर जिस भी इष्ट को मानते हैं उसका कीर्तन उनके सामने करो, उनके कानों में जाए। जिस समय प्राण निकल रहे हो तो उस समय जाएगा तो उनकी गति हो जाएगी। और भरत जी का मन जो है हिरण में रहा, उनके प्राण निकल गए। ये नहीं कि भरत जी इंद्र की पुत्री से जिन्होंने विवाह किया, इंद्र के दामाद ऋषभदेव के पुत्र भगवान विष्णु का अंशी हो गया वो।
साक्षात विष्णु के अवतार ऋषभ देव जी के अंश होते हुए भी उन्हें क्या हुआ, अगला जन्म हिरण का मिला, क्योंकि हिरण का उन्होंने ध्यान किया था। हिरण के रूप में उनका जन्म हुआ। कालिंजरगिरी पर्वत पर हिरण हुए, परंतु तपस्या के बल से, पिछले जन्म में जो तपस्या करी थी उसके बल से उन्हें पुनर्जन्म याद रहा। हिरण के रूप में सोचते, भगवान की माया कितनी प्रबल है, मैं कितना मूर्ख हूं जो स्वयं भगवान का पुत्र होकर के एक हिरण की माया में फंस गया। मैंने अपनी सारी तपस्या व्यर्थ कर दी और आज मुझे हिरण की योनि मिल गई। अब हिरण की योनि में उन्होंने क्या करा, वो किसी हिरण का साथ नहीं रखते, अपने हिरनी माता पिता के साथ नहीं रहे। एकांत में गंडकी नदी में आकर के जल में बैठ करके परमात्मा के रूप का ध्यान करने लगे और भगवान के रूप को ध्यान करते करते एक दिन उन्होंने हिरण के रूप में ही उस नदी के अंदर समाधि लगा दी। जब उन्होंने समाधि लगा ली, फिर उनको अगला जन्म अंगरा गोत्र के ब्राह्मण कुल में हुआ। ब्राह्मण कुल में अंगरा गोत्र में जन्म हुआ। यहां भी उनका नाम भरत रखा गया, परंतु यहां भी उन्हें अपने तीन जन्म याद थे कि मैं ऐसा पूरा सम्राट था, भगवान का पुत्र था, हिरण बना, हिरण के बाद अब मैं ब्राह्मण के कुल में जन्म हुआ है, अब मैं मुक्ति का साधन करूंगा, अपनी मुक्ति को बिगड़ने नहीं दूंगा। अब भरत जी का यहां पर जो ब्राह्मण कुल में जन्म हुआ, उनके पिता ने उनका जनेऊ संस्कार किया, उन्हें पढ़ने के लिए भेजते, परंतु वो गूंगे बहरे की तरह रहते, क्योंकि उन्हें संसार की किसी चीज से मतलब नहीं था। उनके माता पिता जैसा कहते, उनका लाडले बेटे थे, वो बहुत प्यार करते, बेटा पढ़ाई कर, परंतु उन्हें केवल ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का मनी मन ध्यान करते। भरत जी बोलते नहीं थे बचपन से। उन्होंने कहा मैं बोलूंगा तो संसार की माया में फंस जाऊंगा, मेरे माता पिता मुझे प्यार में फंसा लेंगे, मैं साक्षात माता पिता जो परम ब्रह्म है उनका पुत्र होके कहां संसारी माता पिताओं के चक्कर में पड़ गया। चौरासी लाख योनियों में जाते जाते बचाऊं, अब बिगड़ने नहीं दूंगा। भरत जी मौन रहते। भरत जी की ये दशा देख करके उनके माता पिता जो ब्राह्मण कुल के थे बड़े चिंतित रहते। उनकी चिंता में माता पिता के भी प्राण निकल गए। उनकी मृत्यु के बाद उनके भाइयों की शादी हो गई। अब भाई देखते ही घर में पड़ा रहता है, काम कुछ करता नहीं, एकांत में आंखें बंद करके बैठा रहता है।
उससे कहते चल खेत पे जा, खेत पे चले जाते, वहां पर बैठा देते चिड़िया को उड़ा, तो क्या कहते, राम जी की चिड़िया राम जी का खेत, खाओ चिड़िया भर भर पेट। भाइयों ने कहा ये तो सब कुछ बर्बाद कर रहा है। उसको आटे की छनी हुई भूसी रोटी भाभियां दे देती, रूखी रोटियां दे देती, जैसे रोटी देती सूखी बासी उसी को खा लेते प्रेम से और परमात्मा में मस्त रहते। इधर जो है एक राजा रघुगण था। महाराज रघुगण जो है वह दत्तात्रेय से ज्ञान प्राप्त करने जा रहा था। इधर उसी जंगल में चोरों के सरदार ने नर बलि देने के लिए माता काली के सामने प्रतिज्ञा करी थी, उसकी मनोकामना पूरी हो गई थी। जिस पुरुष को नर बलि देने के लिए लाए थे वो पुरुष वहां से भाग गया था। उनके डाकू जब वहां पर आए, उन्होंने जड़ भरत जी को देखा, क्योंकि लोग उन्हें जड़ भरत कहते थे, मूर्ख भरत कहने लग गए थे। भरत जी को देखा, जड़ भरत नाम पर गया था, उन्हें पकड़ के ले गए, नहलाया धुलाया, स्नान कराया और माता काली के सामने बलि ले जाने के लिए बैठा दिया। जड़ भरत जी उस रूप में भी शांत बैठे कि प्रभु आप तो आप ही हो जो कुछ करना है। माता काली में भी नारायण को देख रहे हैं। जैसे ही बलि देने के लिए खड़क चलाई, माता काली प्रकट हुई, सभी का संहार कर दिया। सभी डाकुओं को मार करके कहा, पुत्र तुझ जैसे भक्त को देख करके मेरा जीवन भी धन्य हो गया। जड़ भरत जी वहां से चल दिए। राजा रघुगण के पालकी जो जा रही थी उसमें एक कार जो है बीमार हो गया। जड़ भरत जी को देखा, उनको ही पकड़ करके सिपाहियों ने पालकी में जोत दिया। और जड़ भरत जी जो है जैसे चलते सामने चींटी आ जाती तो चींटी कीड़ों को बचाने के लिए छलांग लगाते, बार बार राजा रघुगण का मस्तक जो है उस पालकी में लगता। उसने कहा, कहाँ रहो तुम, ठीक से नहीं चलते? उन्होंने कहा, महाराज जो ये नया कार आया है ये ठीक से नहीं चल रहा, उछल रहा है। तब जड़ भरत जी ने कहा, जड़ भरत जी से राजा रघुगण ने कहा, अरे भाई तुम तो बहुत कमजोर लगते हो, इतने कमजोर हो जो तुमसे चला नहीं जाता, तुम तो बिल्कुल ही अनाड़ी हो क्या? पालकी को जो है तो ऊंचा नीचा करके मेरा अनादर कर रहा है, ऐसा लगता है मुझे तुझे दंडित करना पड़ेगा। इधर जो है ये कहता हुआ उसने जड़ भरत जी का तिरस्कार किया, फिर भी जड़ भरत जी मुस्कुराते रहे। उसने जो है चाबुक चलाने ही वाला था। जड़ भरत जी ने सोचा कि संत ब्राह्मण जिसको अपने कंधे पे धारण कर ले, अगर वो फिर भी नरक में जाए तो उनके लिए जीवन को बेकार है, उनकी तपस्या बेकार है। आज जड़ भरत जी पहली बार बोले कि हे राजन, तुमने सब ठीक ही कहा है, नरा नाम नाम की कोई पदार्थ नहीं, धोने वाला ये शरीर है, ये ना कोई कमजोर है ना मोटा है, ये ना मेरे लिए ना आपके लिए। इस शरीर में आप जो वचन दे रहे हैं, गालियां दे रहे हैं, ये मेरे शरीर को लग रही हैं, मैं तो आत्मा हूं, ये मुझे नहीं लग रही। जैसे ही जड़ भरत जी के वचन हुए, यह कहकर के मौन हो गए, तो राजा रघुगण सोचने लगा, इतना ज्ञानी पुरुष कौन हो सकता है। आज जड़ भरत जी पहली बार बोले थे। राजा रघुगण जो है हाथ जोड़ करके चरणों में गिर पड़ा, महाराज आप मुझे शिक्षा देने के लिए कोई दत्तात्रेय महाराज तो नहीं आए? जड़ भरत जी ने कहा कि राजन, मैं ना दत्तात्रेय हूं ना कपिल हूं। राजन, तुम जिस राज्य का अभिमान करते हो ये राज्य भी मेरे ही अधीन था। तुमने भरत सम्राट को सुना होगा, महाराज भरत का नाम सुना होगा, जो ऋषभ देव के पुत्र थे। उसने कहा महाराज मैंने सुना है, मन में वो वही हूं, पर महाराज आप तो परमात्मा के पुत्र थे, आप ऐसे कैसे आ गए, आप इस रूप में आए हो? पर नहीं राजन, मैं वही भरत हूं जिसका संसार में चक्रवर्ती राज था, देवता जिनके दरबार में आकर के हाजिरी लगाते थे, तैतीस कोटि देव देवता जिनको नमस्कार करते थे, जो साक्षात विष्णु का पुत्र था वही मैं भरत हूं। परंतु एक मृग में तृष्णा होने के कारण, उसमें मोह होने के कारण मैं मृग योनि में गया और मृग योनि के बाद इस ब्राह्मण योनि में आया हूं। यह देख करके राजा रघुगण पैरों में गिरकर, महाराज मैं इंद्र के वज्र से नहीं डरता, रुद्र के त्रिशूल से नहीं डरता, यमराज के दंड से नहीं डरता, केवल ब्राह्मण कुल के अपराध से डरता हूं। आप मुझे क्षमा करें, आपके गुण वचन मेरे शरीर में प्रवेश नहीं कर पा रहे। जड़ भरत जी ने कहा कि राजन, जब मुझ जैसा ज्ञानी पुरुष भी भ्रमित हो सकता है तो तुम्हारी क्या बस की। राजन, ज्ञान तो तुम्हें कुछ है नहीं, केवल ज्ञानियों की तरह उदाहरण मत करो। ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या, ये संसार जो है इसमें केवल ब्रह्म ही सत्य है, बाकी जगत मिथ्या है। इसलिए सबसे पहले कारणों के कारण मन को वशीभूत करो। राजन, हमेशा ज्ञान, तप, यज्ञ, अन्नदान, गृहस्थ धर्म, वेदाभ्यास, जल, अग्नि, सूर्य, इनकी उपासना से प्राप्त नहीं हो सकता। ज्ञानी महात्माओं की चरण धूलि का जब तक अभिषेक प्राप्त नहीं हो, हे राजन, इसलिए तुम संतों का सत्संग करो। जैसे व्यापारी धनोपार्जन करने के लिए दुर्गम स्थानों की यात्रा करता है, वैसे जीवात्मा विषयों की लालसा से इस संसार के चक्र में भटका दिया जाता है। उसी जीवन में कभी भी सच्चा सुख प्राप्त नहीं होता। इस संसार रूपी वन में छह डाकू हमेशा घूमते रहते हैं, काम, क्रोध, मद, लोभ, ईर्ष्या, अहंकार।
इन छह शत्रु के द्वारा हमेशा ये जीव लूटा जाता है। इन्हीं के द्वारा वो जीवन भर जन्म लेता है, बाल अवस्था में पढ़ाई करता है, जवान अवस्था में फिर मोह में फंस जाता है, धन कमाता है, वृद्धावस्था में बीमार होता है, फिर संसार के चक्र में मृत्यु प्राप्त होता है, फिर नरक स्वर्ग की यात्रा करता है, फिर संसार में आता है, परंतु कभी भी अपने मोक्ष का उपाय नहीं करता। राजन, जीवात्मा का लक्ष्य है कि हमेशा जीव को परमात्मा का ही सानिध्य करना चाहिए। जब तक धन नष्ट नहीं हो उससे पहले ही दान पुण्य कर लेना चाहिए। लोग सोचते हैं कि हमारा पैसा खर्च होगा, कहते हैं धन की जितना तुम दान पुण्य करो, आज हमारे पास पैसा है तो दान पुण्य कर लो, सब कुछ कर लो, कल पैसा जब नष्ट हो जाता है तब पछतावा ही रहता है, हमने जीवन में कुछ नहीं किया। इसलिए धन का सदुपयोग करो, इस शरीर से संतों की भक्तों की सेवा करो, परमात्मा की सेवा करो, यही जीवन का लक्ष्य होता है। इस प्रकार से जड़ भरत ने राजा रघुगण को उपदेश दिया। राजा रघुगण ने कहा कि मुझे ज्ञान हो गया है। राजा रघुगण उसी समय पर तपस्या करने के लिए वन की तरफ चले गए। महाराज जड़ भरत भी भगवान का ध्यान करते हुए अपने पिता परम ब्रह्म के स्वरूप को प्राप्त हो गए। यहाँ पर इन्होंने मुक्ति प्राप्त करी। स्वयं भगवान विष्णु प्रकट हुए और कहे, पुत्र, तू तीन योनियों से भटक रहा था, तूने आखिर में मुझे अपना ही लिया, मैं भी तुझे लेने आ गया हूं, आजा पुत्र, तेरा स्वागत है। भगवान अपने वैकुंठ लोक को ले गए। भक्तों, इसलिए हमेशा ध्यान रखो, चाहे परमात्मा के न्याय में संसार का जीव हो, चाहे परमात्मा का पुत्र हो, कर्म भूमि पर सबको कर्मों का फल भोगना पड़ता है। वहां किसी का भेदभाव नहीं होता, वहां किसी में सम विषमता नहीं होती। इसलिए हमेशा परमात्मा की भक्ति करो, अपने कर्म सुधारो। ये मनुष्य जीवन हमें बड़े भाग्य से मिला है, इसलिए मन को परमात्मा के चरणों में अर्पित कर दो। भक्तों, आज की कथा का ये पर हम विश्राम करते हैं। आगे कथा महाराज भरत के वंशों के आगे का वर्णन करेंगे। आप सभी को जय श्री कृष्णा। बोले वृंदावन बिहारी लाल की जय। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।